Hello guys, welcome to the channel Insane Arena. मैं हूं आपका दोस्त इनसेन सैन एंड गाइस आज की मेरी वीडियो इंपॉर्टेंट वीडियो है and it is for all the underdogs, because underdogs के लिए जो है uh, एक team बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए मेरी वीडियो है, इसका टॉपिक है how to make a team and how to build the synergy accordingly. And guys ये वीडियो प्लीज़ ध्यान से देखें, बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक चीज़ें मैंने नहीं बोली हैं, बहुत जनरलाइज चीज़ें हैं ताकि आप सब लोग जो ऑलरेडी आपको चीज़ें पता हैं उन पर एम्फसाइज़ किया है ताकि आप लोग काम कर सके उस पर। एंड I hope आप एक ऐसी अच्छी team बना सकें जिससे आप के अचीवमेंट्स भी बिल्ड हो। So guys without further ado let's get to the video. So guys जैसा आप लोग को पता है कि सीज़न 13 आ चुका है और सीज़न 13 में यार ये बहुत शॉकिंग सी बात है कि मैं काफ़ी सारे players से मिलता हूँ डेली बेसिस पे, मेरे को dm आते हैं जो सीज़न 13 में आने के बाद भी जिनके पास team नहीं है। एंड एट टाइम्स मैंने उन लोग को ये कहते हुए सुना है कि यार उनकी जो पुरानी team थी वो सीरियस नहीं थी या जो भी सारी चीज़ें हैं, बट ये जितने भी एक्सक्यूजेज रीजन जो भी हैं वो बहुत ज़्यादा सिमिलर है एक दूसरे के। तो मुझे तो देखो ये I don't understand कि यार सीज़न 13 में भी आने के बाद लोगों के लिए इतना टफ क्यों है team बना पाना। बट uh, क्योंकि यार ठीक है रीजंस अपने अपने हैं। I know कि कॉम्पिटिटिव बहुत बढ़ गया है, competitive scenario, क्योंकि पहले इतना नहीं था, तो अब क्या है हर कोई क्या है बेटर player की तरफ भाग रहा है, हर कोई एक बेटर team की तरफ भाग रहा है। एंड you know ये this is partially right but it is partially wrong as well, क्योंकि मैं बताता हूँ, मेरा मानना ये है कि आपको जो है अपनी team को जो टूटी फूटी आधी अधूरी team है आपको उसको बेटर करना चाहिए rather than you know running after a better team, running after pro players जिनकी team में आप जाओ। Because हम लोग ना we are lacking values lately, we have started lacking values. हम लोग क्या है जो बेटर है प-, पका पकाया जो बना हुआ है हम लोग उसके तरफ जाना चाहते हैं बहुत सारे लोग। एंड, अ, हम लोग कोशिश नहीं कर रहे हैं अपनी खुद की team को बिल्ड करने का जो हमारे पास ऑलरेडी एक team है हाथ में। अब सवाल आता है कि यार हम जो है अगर, अ, बाय एनी रीज़न हमारे पास team नहीं है अभी, तो हम एक अच्छी team बनाए कैसे। तो इसमें मैं आपको ये बात कहूँगा, बहुत ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप असेसमेंट कीजिए आपके पास अवेलेबल players कौन से हैं, आप किन को पर्सनली जानते हैं, क्योंकि जिनको आप जानते हैं ना, जिनको आप पर्सनली अब तक सीज़न 1 से 2 से अभी तक खेल रहे हैं, जो आपके साथ आसपास आपके फ्रेंड लिस्ट में हैं, and if they are also looking for a team, तो उनके साथ you know there is a better chance to click, there is a better chance to build a nice and tight synergy. तो आप उनसे बात कीजिए, अगर उनके पास, अ, team है, team नहीं है, अगर उनकी team में स्लॉट है, and, uh, you play a couple of classics with them. Because मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको, आप चाहते हो कि कोई और team आपको उनकी अपनी team में ले, तो you have to perform better in at least classics, क्योंकि सीधा कस्टम में तो आपको कोई बुलाएगा नहीं।
ऑल राइट अगर कोई बुला भी देता है तो you are more likely to choke because आप एक नई team के साथ कस्टम में डायरेक्टली खेलो तो बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाता है you know performance pressure आ जाता है तो आप चोक कर सकते हैं। तो आप क्लासिक खेलिए उनके साथ, अगर आपको अच्छा लगता है if you guys click तो उनको अप्रोच कीजिए। बट अभी मैं ये चीज़ देख रहा हूँ कि ये scenario बहुत चेंज हो गया है कि लोग क्या कर रहे हैं, लोग team बनाने से ज़्यादा लोग क्या कर रहे हैं क्लैंस को अप्रोच कर रहे हैं। तो लोग सोच रहे हैं बड़ी क्लैन में या कोई भी एक्स वाई जी क्लैन है तो उसको अप्रोच करने का ट्राई कर रहे हैं जिनका थोड़ा सा नाम है। रीज़न बीइंग उनको लगता है कि अच्छे क्लैन में जाएंगे तो उनको अच्छा लाइनअप मिलेगा, ऐसा नहीं होता गाइस। देखो आप एक बार को ना आप सोल में भी अभी चले जाओ ना तो भी आपको लाइनअप मिलना ना मिलना बहुत बड़ा you know there will be a very big question. तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, बड़ी क्लैन के पीछे मत भागिए, आप छोटी क्लैन के साथ रहिए जो underdogs क्लैन है, जो मेहनत करते हैं, because जो नॉर्मल क्लैन्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनती होती है। Trust me as compare to you know the big names, big shot names जो आप इंडस्ट्री में देख रहे हैं गेमिंग में, उनके कंपैरिजन में छोटी क्लैन्स बहुत ज़्यादा मेहनती होती हैं। उनमें एक ज़ील होती है गाइस परफॉर्म करने की, team बनाने की, फ्रेंडलीनेस होती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, हॉस्पिटैलिटी जो है, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो I would always say कि आप छोटी क्लैन के लिए टारगेट कीजिए because easier to approach and you know उनमें एक जज्बा होता है परफॉर्मेंस देने का। तो ठीक है, आप चलिए, आप किसी को भी बात करते हैं, आप देखिए आप जान पहचान किसके साथ है आपकी, आपके पड़ोसी कोई खेल रहा है पड़ोस में चाचा ताऊ के लड़के या कोई भी एक्स वाई जी प्लेयर्स है आपके, उनसे बात कीजिए and if they play well तो आप उनके साथ एक team बनाने का ट्राई कीजिए। क्योंकि गाइस देखिए players तो आपको ना अपने आसपास से ही ढूंढने पड़ेंगे और वो सबसे बेटर भी है। मैं आपको कंटेंडर्स का एग्जांपल देता हूँ, HEX कंटेंडर्स का। HEX कंटेंडर्स की team कैसे बनी, रोनिक है, फ्लेम है। रोनिक और फ्लेम जो हैं वो दोनों ना एक्चुअली पड़ोसी हैं, वो पास में ही रहते हैं, उनका घर आसपास है, तो वो पर्सनली एक दूसरे को जानते हैं। तो थोड़ा सा ट्रस्ट जो है वहाँ से बिल्ड हुआ एंड then वो team बनी। उसके बाद क्राटोस, क्राटोस उनके अपने पुराने क्लान में था, ऑल राइट, तो उन्होंने they played a couple of classics, couple of क्या काफ़ी सारे क्लासिक्स खेले, चिल क्लासिक्स खेले, मज़े किए एंड then उनकी synergy क्लिक हुई and that is how they made up a team. और उनकी team क्योंकि उन्होंने क्लासिक से अपनी synergy कैरी की, भाईबंदी थी, जान पहचान थी, तो ये चीज़ बहुत मैटर की और उन्होंने कस्टम्स में भी परफॉर्म किया, तो that is how उनकी अपनी जो है team बनी। तो और मैं आपको अगर बताऊंगा तो HEX का ही मैं अपना बता देता हूँ, हमारे बाकी सारे लाइनअप्स का भी मैं बता देता हूँ। INSTAGRAM पे मेरे बहुत सारे दोस्त थे, ठीक है। शुरुआत में सीज़न टू में से मैंने खेलना स्टार्ट किया है। सीज़न टू में रैंडम खेलते थे हम लोग, वैसे बेसिकली चार लोग थे, मैं, ओशीन, अभी और मयंक, हम चार लोग खेलते थे।
तो ओशीन मेरी फेसबुक फ्रेंड थी, तो मैं ओशीन से मिला उस गेम में एंड ओशीन से मिला, ओशीन के थ्रू अभी और मयंक से भी मिला, तो हम चारों खेलने लगे। एंड then जब ये लोग नहीं होते थे तो मैं एक रैंडम खेलता था, तो रैंडम खेलने से मेरे को और बहुत सारे लोग मिले, चार्ली भाई मिले मेरे को, डैमेज भाई मिले और बहुत सारे ऐसे ऐसे प्लेयर्स मिले जो खुद जो है ना प्लेयर्स ढूंढ रहे थे। तो हम लोग को मिले, हम लोग खेले, क्लिक किया, दोस्ती यारी हुई, तो हम लोग साथ में you know इतनी अच्छी दोस्ती हो गई कि अभी पीछे चार्ली भाई की शादी थी तो चार्ली भाई ने मेरे को अपनी शादी में बुलाया था all the way to Mumbai, but मैं जा नहीं पाया। दैट वाज डिफरेंट क्योंकि मेरे पास टाइम उस टाइम कुछ ऐसा इस तरीके से I got engage in my work, तो मैं जा नहीं पाया। बट द थिंग इज़ कि इतनी अच्छी दोस्ती हो गई एंड I am pretty sure आप लोगों के भी बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे। तो जब आपके पास ऐसे दोस्त है गाइस तो आप उनको कंसिडर कीजिए, ठीक है। अब आप देखिए प्लेयर में क्या देखेंगे, प्लेयर में आप देखो एटीट्यूड देखो कि प्लेयर का एटीट्यूड कैसा है, फ्रेंडली नेचर होना चाहिए सबका, ऑल राइट, बोलने वाला होना चाहिए बिकॉज कॉल्स का फ्लो बने रहना चाहिए लाइनअप में। तो एक तो आप एटीट्यूड का बहुत ज़रूरी देखिए गाइस। गाली देना इज़ ओके, गाली देना बहुत सही है, गाली देता है कोई दिक्कत नहीं है, बट टॉक्सिसिटी एक लिमिट तक होनी चाहिए, एक हद तक होनी चाहिए। इन गेम टॉक्सिसिटी है all right, but in game जो रेज टॉक्सिसिटी होती है ना वो नहीं होनी चाहिए, because often rage destroys the lineup and you know it hurts the ego of the players as well. तो ये चीज़ को आप थोड़ा ध्यान में रखें गाइस। और गाइस एटीट्यूड के मामले में आपके पास सबसे बड़ा एग्जांपल है, सबसे बड़ा you know एक बेंचमार्क सेट किया है मॉर्टल ने। मॉर्टल का जो काम एंड कंपोज्ड एटीट्यूड है, टेम्परामेंट है, वो बहुत बड़ा एक एग्जांपल है और you know आप सब लोगों को उससे सीख लेनी चाहिए। आप देखिए यार वो जिस लेवल पे खेल रहा है उस लेवल पे गेमर्स रेज होना बहुत ही you know कॉमन सी बात है, बिकॉज छोटी छोटी गलतियाँ आपको टाइटल लूज़ करवा देती हैं। बट मॉर्टल को हार्डली मैंने तो नहीं देखा कभी भी उसको गेमर रेज दिखाते हुए या अपने टीम प्लेयर्स को you know इस तरीके से जलील करते हुए। तो please do not do that, वो अच्छा नहीं लगता। देखो आपको अगर कोई करेगा तो आपको भी नहीं अच्छा लगेगा, तो आप एक्सपेक्ट करो कि यार जो आपके सामने प्लेयर है वो भी आपके साथ इस तरीके से कोई चीज़ ना करे। ऑलराइट, तो ये तो हो गया you know एटीट्यूड की बात एंड नो टॉक्सिसिटी बेसिकली। और फिर आपको यार एक बात मैं बता देता हूँ, अगर आपको चाहिए, if you want me to help you out with the team, तो मैं एक एंटायरली डेडिकेटेड whatsap ग्रुप बना देता हूँ। आप मेरे को कमेंट्स में बता दीजिएगा if you want me to do that. मैं एक डेडिकेटेड whatsap ग्रुप बनाऊंगा जिसमें सारे underdogs जितने भी team requirement, team recruitment I am sorry कर रहे हैं, तो वो उधर से आपको अगर टीम ज्वाइन करनी है तो आप उधर पे whatsap ग्रुप में ऐड हो गए, आप अपना रिक्वायरमेंट और अपने स्टार्ट्स वगैरह जो भी अचीवमेंट है वो डाल सकते हैं, and player can teams and players can you know pick each other. तो that I can do for you guys. तो anyway coming back to the point, तो आप गाइस इस तरीके से आप टीम बनाइए, प्लेयर्स देखिए, ऑल राइट।
INSTAGRAM पे आपके फ्रेंड्स होंगे, I am sure यार सौ दो सौ सब्सक्राइब फॉलोअर्स सबके होते हैं। ऑल राइट, अगर आपके हैं सौ दो सौ चार सौ तो आप देखिए उसमें कि आपके आसपास कौन सा प्लेयर अच्छा है, उसको बात कीजिए कि ब्रो यार आप team में हैं या नहीं है, बात कीजिए and you know try to play along with the player and उसके बाद आप देखिए कि क्या क्लिक होता है या नहीं। And see this is how you are going to make a team. And once you make a team, उसके बाद सवाल उठता है कि आप लोग जो है ना team में गेम में अपनी synergy कैसे बिल्ड करें। तो गाइज मैंने ये चीज़ बहुत ज़्यादा नोटिस की है कि आजकल जो है ना परफॉर्मेंस मेजर जो हो गया है वो कस्टम्स का हो गया है। ऑल राइट, ये भी मैं बोलूँगा पार्शियली करेक्ट है, बट परफॉर्मेंस मेजर जो होता है ना किसी भी इंडिविजुअल प्लेयर का, हमको इंडिविजुअल प्लेयर का नहीं, हमको team गेम देखना है। Because PUBG जो है और टूर्नामेंट्स का जितना भी हमारा competitive scenario है, it is entirely based on the achievements of the team. तो क्यों हम एक प्लेयर की अचीवमेंट और एक प्लेयर को देख रहे हैं, हमको चारों प्लेयर्स को एक साथ देखना चाहिए, हमको team को देखना चाहिए। अब एक प्लेयर आप लेते हैं, उसको सीधा आप अगर आप कस्टम खिलाते हैं, ऑब्वियसली वो प्रेशर में आएगा और वो अंडर परफॉर्म करेगा। तो इससे क्या होगा, प्लेयर को खुद का, प्लेयर का एटीट्यूड जो है, प्लेयर का खुद का जो you know self respect है वो ब्रेक होगा, डीमोटिवेट होगा प्लेयर, और आप भी you know एक आप भी एक दिमाग में एक इंप्रेशन क्रिएट कर लेंगे that this particular player is not very good. तो मैं आपको ये कहूँगा, once you make up a team, आप कस्टम्स खेलिए, बट कस्टम से ज़्यादा क्लासिक खेलिए शुरुआत में। रीज़न बीइंग गाइज, जो synergy शुरुआत में कंपैटिबिलिटी बनती है, जो फ्रेंडलीनेस बनती है, वो क्लासिक्स में बनती है। ऑल राइट, आप जो है क्लासिक्स खेलिए, ठीक है, चिल क्लासिक्स खेलिए एकदम, जिसको जो करना है आप वो कीजिए, मज़े कीजिए, बातचीत कीजिए एक दूसरे से, ठीक है, और आप खेलते रहिए साथ में, दो चार पाँच दस क्लासिक डेली के खेलिए, उसके बाद कस्टम्स खेलिए, ठीक है, और आप कस्टम्स के बाद जब आप क्लासिक्स खेलेंगे, फिर कस्टम्स खेलेंगे, and then you come up with a tournament, और आप टूर्नामेंट में खेलेंगे ना तो डेफिनेटली आपको एक परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आएगा अगर आपने क्लासिक्स में नो अच्छा वर्क किया है अपनी team पे। अब क्लासिक में जो team वर्क होता है वो बहुत मैटर करता है, क्योंकि देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं ना, बहुत लोग या तो हम क्लासिक्स को बहुत ज़्यादा लाइटली ले रहे हैं, लाइटली लीजिए बट बहुत ज़्यादा लाइटली मत लीजिए, because आपके रोटेशंस, आपका गन गेम जो है प्रैक्टिस होता है क्लासिक्स में। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग you know सारे गेम जॉर्जो पोल में कूद रहे हैं, जॉर्जो पोल में कूद रहे हैं, जॉर्जो पोल में कूद रहे हैं या नोवो पे कूद रहे हैं, और हम जा रहे हैं मर रहे हैं। बेसिकली मरने को हम लोग ने एम रख लिया है कि अरे जाना है, बूम बाम करना है, मरना है। ऐसा मत कीजिए because ये गलत है। इससे क्या होगा, आप मरेंगे, आपका डेफिनेटली आप उस टाइम आपका क्या प्रैक्टिस हो रहा है, नहीं हो रहा है, आपकी team synergy नहीं बिल्ड हो रही है गाइज। तो आप ऐसा कीजिए ना, अगर आपको हॉट ड्रॉप लेना है तो हॉट ड्रॉप के आसपास उतरिए, team गेम खेलिए, प्रॉपर फ्लैंक कीजिए, आप प्रेशर बिल्ड मत कीजिए।
थोड़ा नो प्रेशर गेम खेलिए, चिल क्लासिक्स खेलिए, try to go for the kills and try to go for the chicken dinner as well. आपकी synergy बिल्ड होगी, बहुत ही शानदार synergy बिल्ड होगी, trust me. And you know एक दूसरे से अदर देन द गेम भी चिट चैट कीजिए अपने प्लेयर्स के साथ, व्हाट्सएप में, instagram पे वीडियो कॉल कीजिए एक दूसरे को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है guys, extremely important this is कि अगर आप other than the game real life में भी अगर आप इंटरेक्ट कर रहे हैं किसी प्लेयर के साथ तो बहुत ज़बरदस्त synergy बिल्ड होने का चांस है गाइस। और अगर आप लोग ना आसपास रहते हैं एक दूसरे के तो please try and you know meet each other, catch up कीजिए एक दूसरे से। अगर आप आसपास रहते हैं, बहुत सारे प्लेयर्स हैं मुंबई में, अलग-अलग जगह पे रहते हैं। अभी तो लॉकडाउन चल रहा है, बट लॉकडाउन के बाद आप ट्राई कीजिए मिलने का, बहुत अच्छा रहेगा। मैं जितने भी मेरे प्लेयर्स हैं आसपास देहरादून के, मैं सबसे मिला हुआ हूँ। मेरे खुद के team के players हैं, मेरे खुद के जो क्लैन के हैं या दूसरे क्लैंस के भी players हैं जिनको मैं अभी तक नहीं जानता था, मैं उनसे पर्सनली जाके मिला हूँ। हम लोग काफ़ी अच्छा, बहुत अच्छा कनेक्शन बॉन्डिंग हुआ है team सैड वालों के साथ, team no, team UK zero सात, you know इनके साथ बहुत अच्छा क्लिक हुआ है हमारा। सो गाइज इस चीज़ को आप मेंटेन कीजिए और बहुत ज़बरदस्त आपकी synergy बिल्ड होगी। एंड गाइज अगर आप अपने सामने किसी अच्छे प्लेयर को देखते हैं तो ये मत सोचिए कि वो जो करेगा वो सही होगा और आप जो करेंगे वो गलत होगा। हम लोग की बेसिक ह्यूमन टेंडेंसी है कि हम लोग ऐसा करते हैं। Please don't do that, you lose your self respect and आपका अपना गेम ख़राब हो जाएगा। दबिए नहीं, अपना you know परफॉर्म करके रखिए और उस प्लेयर के होने का एडवांटेज लीजिए। एंड लास्ट बात गाइज, अगर आपका team का प्लेयर कोई चोक करता है तो प्लीज़ उसको डिमोटिवेट मत कीजिए, बिकॉज वो ओवरकम कर सकता है, आपके सपोर्ट से कर सकता है। आप सब लोग भी चोक करते हैं, आप भी ओवरकम कर सकते हैं। एंड अगर आपने किसी प्लेयर को you know demotivate कर दिया तो गाइज वो फिर कभी भी उस चोक पॉइंट से नहीं निकलेगा। एंड ये आप लोगों को थोड़ा ध्यान में रखना है कि अगर आपने किसी प्लेयर को हेल्प आउट किया, मोटिवेट किया, तो you know you will earn forever respect in front of him. And आप as a player, as a person, हर जगह से your character will also grow. तो गाइज गेम में मैच्योरिटी आएगी इस चीज़ से। So this is it guys, ये सारी चीज़ें मैंने बताई, आई होप आप लोगों को हेल्प की करेगा ये सब। एंड गाइज आप लोग अगर किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे चाहते हैं वीडियो बनवाना तो प्लीज़ मेरे को बताइए in the comment section. Until then guys, thank you so much for watching. This is me Insane, signing out.